हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। और एक जॉब अपडेट निकल के आ रहा है अप्रेंटिसशिप के लिए। अगर आप अप्रेंटिसशिप करने के इच्छुक हैं तो यहाँ पर ITI, diploma और डिग्री के लिए, यानी कि ग्रेजुएशन वालों के लिए अप्रेंटिसशिप का वैकेंसी निकल के आ रहा है। कहाँ से निकल के आ रहा है? Chhattisgarh state power distribution company limited की तरफ से निकल के आ रहा है। तो यहाँ पर आ, सारा डिटेल हम लोग डिस्कस करेंगे शॉर्ट फॉर्म में, तो वीडियो में लास्ट तक आप लोग बने रहिएगा। देखिए, सबसे पहले आप official website पर आ जाएंगे, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उसके बाद आपको आना है यहाँ पर रिक्रूटमेंट सेक्शन में। यहाँ पर देखिए आपको रिक्रूटमेंट सेक्शन दिखेगा, तो यहाँ पर रिक्रूटमेंट पे आप क्लिक करेंगे। रिक्रूटमेंट पर क्लिक करेंगे तो दो एडवर्टाइजमेंट आपको खुल के आएंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है one year apprenticeship in C G C S P G C L और one year apprenticeship C S P D C L. ठीक है, यहाँ पर आप देख लीजिएगा। यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट आपको डाउनलोड कर लेना है। सबसे पहले बता दूं, ये जो नीचे वाला दूसरे नंबर का एडवर्टाइजमेंट है ITI कैंडिडेट के लिए है, और ये जो ऊपर वाला एडवर्टाइजमेंट है ये डिग्री और diploma वालों के लिए है। ठीक है, तो सबसे पहले एडवर्टाइजमेंट मैं आपको डाउनलोड करके सारी चीज़ें डिस्कस कर देता हूँ। हाँ, एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि यहाँ पर छत्तीसगढ़ की वैकेंसी है, तो छत्तीसगढ़ का निवास प्रमाण पत्र मांग लिया है, यानी कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको फॉर्म के साथ अटैच करके सेंड करना पड़ेगा। तो ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट बेसिकली अटैच करके सेंड करना है, तो इसका मतलब कि सिर्फ छत्तीसगढ़ के स्टूडेंट ही इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अदर स्टेट का स्टूडेंट रहेगा तो उसके पास तो छत्तीसगढ़ का निवास प्रमाण पत्र या डोमिसाइल सर्टिफिकेट रहेगा नहीं, क्योंकि वहाँ के निवासी ही नहीं है। तो यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपसे जो फॉर्म आपको सेंड करना है ऑफलाइन, वहाँ पर आपसे डोमिसाइल सर्टिफिकेट की फ़ोटोकॉपी भी आपको उसके साथ सेंड करनी है। तो आप यही मान के चलिए, यही आप मान के चलिए कि सिर्फ छत्तीसगढ़ के जो विद्यार्थी हैं वही यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, तो बाकी लोग इस वीडियो को स्किप करके जा सकते हैं। आइए हम लोग सबसे पहले चलते हैं ITI के जो विज्ञापन की तरफ, ITI के एडवर्टाइजमेंट की तरफ। देखिए, ये ITI वालों का एडवर्टाइजमेंट है, दो मार्च को निकल के आया था। सबसे पहले नंबर ऑफ पोस्ट हम लोग देख लेते हैं, तो नंबर ऑफ पोस्ट काफ़ी अच्छी है यहाँ पर। इलेक्ट्रीशियन का, फिटर का आप देख लीजिए, building maintenance technician, machinist, turner, welder, wireman, 105 total vacancy है। सात हज़ार रुपये प्रति महीने आपको स्टाइपेंड जो है मिलेगा। ठीक है, मान्यता प्राप्त संस्थान, तो मान्यता प्राप्त होना चाहिए, चाहे प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो। अब देखिए अगला जो है आरक्षण वगैरह सब आप देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, जो महत्वपूर्ण चीज़ है उसको मैं बता दे रहा हूँ। तो आवेदन पत्र आपको ऑफलाइन सेंड करना पड़ेगा, कहाँ पर कैसे मैं अभी आपको बताऊँगा। उसके साथ साथ आपको क्या क्या सेंड करना है ये आपको बताया गया है। संलग्न प्रारूप के आवेदन पत्र, संलग्न प्रारूप में शपथ पत्र, दसवीं एवं बारहवीं की सूची, ITI जो में जो मार्कशीट है, सर्टिफिकेट है उसको, अगर कोई आपका कैटेगरी लगता है तो उसको, ठीक है। साथ ही साथ यहीं छत्तीसगढ़ राज्य का अस्थायी निवास प्रमाण पत्र, तो ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट निवास प्रमाण पत्र भी आपको भेजना है। आधार कार्ड की छायाप्रति और एन ए पी एस का रजिस्ट्रेशन नंबर, यानी कि अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। सोलह अंकों का रजिस्ट्रेशन मिलेगा, तो रजिस्ट्रेशन भेजने के बजाय जो जिस पेज में आपका रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा उसी का प्रिंट निकलवा के आप इसके साथ अटैच करके भेज दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर साठ दिनों के भीतर। यहाँ पे देखिए वेबसाइट पर पब्लिश हुआ है दो मार्च, तो दो अप्रैल दो मई, यानी कि लगभग लगभग साठ दिन दो मई को होंगे, तो दो मई तक आप इसको सेंड कर सकते हैं। ठीक है, कहाँ पर सेंड करना है तो यहाँ पर ये पता दिया हुआ है, मुख्य अभियंता प्रशिक्षण PGTI Chhattisgarh state power generation company, यहाँ पर आपको सेंड करना है। या आप डायरेक्ट जाके जमा भी कर सकते हैं, अगर आप इसके आसपास रहते हैं तो डायरेक्ट जमा भी कर सकते हैं या पोस्ट से सेंड भी कर सकते हैं। तो ये है शॉर्ट फॉर्म में नोटिफिकेशन। ये फॉर्म आप देख लीजिए, ये फॉर्म है, आपको यही फॉर्म भरना है और साथ ही साथ जो डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको ऊपर बताए वो आपको इसके साथ अटैच करके सेंड कर देना है। ठीक है, तो अगर आप छत्तीसगढ़ के निवासी हैं और अप्रेंटिसशिप करना चाहते हो तो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में वैकेंसी आई हुई है, ज़्यादा भीड़ नहीं रहेगी, आप अप्रेंटिसशिप यहाँ से कर सकते हैं। अब आइए हम लोग चलते हैं diploma वालों के नोटिफिकेशन की तरफ। देखिए diploma वालों का नोटिफिकेशन निकल के आया है इक्कीस मार्च को। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप यानी कि BTECH जिन्होंने कर रखा है, तो इलेक्ट्रिकल में तिरालीस है, सिविल में तीन है, कंप्यूटर साइंस में एक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में एक है। ठीक है, नौ हज़ार रुपये प्रति माह आपको स्टाइपेंड मिलेगा। diploma अप्रेंटिसशिप की बात करें तो इलेक्ट्रिकल या ट्रिपल इंजीनियरिंग में अट्ठावन है, इलेक्ट्रॉनिक में एक है, सिविल में दो है, कंप्यूटर में एक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में एक है, टोटल तिरसठ है। और diploma वालों को आठ हज़ार रुपये प्रति माह स्टाइपेंड यहाँ पे मिलने वाला है। अब देखिए यहाँ पर एक वर्ष की अवधि होगी, स्टाइपेंड उन्होंने बता दिया। और जो diploma और डिग्री वाले हैं उनको एन ए टी एस पोर्टल यानी कि नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम पर रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे भी जब रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, वो भी आपको यहाँ पर फिल करना रहेगा। वेबसाइट यहाँ पे दी हुई है, इसी पे आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा M H R D N A T S के थ्रू। ठीक है, अब देखिए क्या क्या भेजना है, ये आप वही चीज़ें हैं जो मैंने आपको पहले बताई, दसवीं या स्नातक, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र। ठीक है, और यहाँ पर नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम का रजिस्ट्रेशन नंबर। ठीक है, और जो मतलब आप जब एन ए टी एस पर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उसका जो फॉर्म होगा पूरा फिल्ड फॉर्म पूरा फिल करने के बाद आप उसका एक प्रिंट आउट निकलवा लेंगे और उसको जो है अटैच करके भेज देंगे। ठीक है, इक्कीस चार दो हज़ार बाईस तक आप आवेदन जमा कर सकते हैं। शाम देखिए तीन से पाँच बजे तक डायरेक्ट जाके जमा कर सकते हैं और इक्कीस चार तक आप डाक द्वारा आवेदन को भेज सकते हैं। ठीक है, कहाँ पर भेजना है ये यहाँ पे दिया हुआ है, एड्रेस आप पढ़ लीजिए, मुख्य अभियंता प्रशिक्षण अनुसंधान एवं विकास, यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पर आपको भेजना है। और लिफाफे के ऊपर आपको कुछ इस तरीके से मैनेज करना है। यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भरना है, कैटेगरी भरना है, यहाँ पर किस लिए अप्लाई कर रहे हैं वो लिखना है, किसको भेज रहे हैं वो लिखना है और कौन भेज रहा है ये लिखना है। तो लिफाफे के ऊपर ये सारी चीज़ें भरनी है। फिर आपको एक ये फॉर्म भरना है, जो फॉर्म नीचे दिया हुआ है ये फॉर्म भरना है और इसके साथ जो भी चीज़ें अटैच करने की बताई, टेंथ ट्वेल्थ diploma, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र छत्तीसगढ़ का, वो सारी चीज़ें अटैच करके जो पता मैंने अभी आपको बताया वहाँ पर सेंड कर देना है। ठीक है, तो इतना काम आपको करना है और अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आप अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं।
ऐसी ही जानकारी अप्रेंटिसशिप से जुड़ी और परमानेंट जॉब जॉब से जुड़ी मैं आपको देता रहता हूँ। तो चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।